नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे SSC MTS और हवलदार का एग्ज़ाम पैटर्न, इसका ऑफिशियल सिलेबस, इसका selection process और कट ऑफ के बारे में भी मैं आपको आइडिया दूंगा दोस्तों। और भाई ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने लिखा हुआ है कि अगर आप कायदे से पढ़ोगे तभी आप इसके अंदर सिलेक्शन ले पाओगे, इसका जो मतलब है वो आपको वीडियो के एंड तक पता लग जाएगा। सो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, बिल्कुल एंड तक देखिएगा, क्योंकि भाई इतना आसान नहीं है एमटीएस के अंदर जो है सिलेक्शन पाना, भले ही जो है ये टेंथ पास जॉब हो, लेकिन भाई आपको बिल्कुल एक प्रॉपर प्लान के साथ इसकी प्रिपरेशन करनी होगी, सारी बातें आपको पता होनी चाहिए, तभी आप जो है एक स्मार्ट वर्क करके इसके अंदर सिलेक्शन पा सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। भाई सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम पैटर्न की। तो एग्जाम पैटर्न यहाँ पे बड़ा ही सिंपल सा है, आपका एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, जो कि बताया जा रहा है कि अक्टूबर नवंबर के अंदर जो है कवर कंडक्ट करा लिया जाएगा। सो दोस्तों यहाँ पे दो सेशन जो है रखे गए हैं, सेशन वन और सेशन टू। भाई सेशन का क्या मतलब है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। एग्जाम आपका एक ही दिन होगा, एक ही दिन में आप कह सकते हो कि एक एग्जाम के दो पार्ट होंगे। पहला जो पार्ट है उसके अंदर आपका मैथ पूछा जाएगा और आपकी रीजनिंग पूछी जाएगी, यानी बीस नंबर का बीस क्वेश्चन मैथ के होंगे, बीस क्वेश्चन रीजनिंग के होंगे। एक जो क्वेश्चन है दोस्तों वो जो है तीन मार्क का जो है रहने वाला है, ठीक है। लेकिन जो सेशन वन है यानी जो पार्ट वन है एग्जाम का, उसमें आपको केवल और केवल पास करना है भाई, इसके अंदर जो है कोई भी कट ऑफ नहीं लगेगी। ध्यान रखना, मैथ रीजनिंग केवल पास के लिए आपको करना है, ठीक है। पैंतालीस मिनट का आपको समय दिया जाएगा और जो सेशन वन है इसके अंदर कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ये भी आप ध्यान रखना, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है भाई सेशन वन के अंदर। जैसे ही आप सेशन वन आपका खत्म होता है उसके तुरंत बाद जो है सेशन टू यानी पार्ट टू स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें आपके जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन होंगे और इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन के 25 क्वेश्चन होंगे, जो कि पिचहत्तर पिचहत्तर नंबर के होंगे। यानी जो आपका पार्ट टू है, सेशन टू है, ये 150 जो है मार्क्स का रहने वाला है, जिसके अंदर जो है 50 क्वेश्चन होंगे। 150 मार्क्स के 50 क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं। इसके अंदर जो है आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होगी भाई, ध्यान रखना, इसके अंदर आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है। और आपको बता देना चाहता हूँ इसके अंदर भी आपको जो है 45 मिनट का समय दिया जाएगा। और ये जो 150 नंबर हैं, 150 जो मार्क्स हैं, यही आपकी क्या करेंगे भाई, मेरिट डिसाइड करेंगे दोस्तों। इन्हीं के बेसिस पर आपकी जो है मेरिट लगने वाली है, ठीक है। अगर हम पिछली बार की बात करें दोस्तों तो 133 नंबर से ज़्यादा वाले का जो है यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था भाई, और एक सौ तिरपन नंबर यानी 150 से भी ज़्यादा, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होती है तो 150 से भी ज़्यादा जो है यहाँ पे बच्चों के नंबर आपको देखने को मिले थे, ठीक है। तो यहाँ पे भाई मेरिट जो है इसकी काफ़ी ज़्यादा हाई जाती है, ठीक है। जनरल में तो आप ये मान के चलो कि अगर आप 140 के नियर अबाउट स्कोर कर पा रहे हो तभी आप जो है सेफ जोन में माने जाओगे, ठीक है।
तो ये आपको क्लियर हो गया होगा भाई। उसके बाद अगर हम बात करें, अगर आपने भाई हवलदार भी भरा था, ठीक है, कई जो है केवल एमटीएस भरते हैं लेकिन 4000 के लगभग हवलदार के भी पोस्ट हैं, तो भाई हवलदार भी अगर आपने भरा था तो आपको जो है एक कट ऑफ लगेगी पहले उसकी पीएफटी की, यानी उसके अंदर आपका फिजिकल टेस्ट होगा और एक फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा। भाई हवलदार के अंदर जो मिनिमम हाइट मांगी गई है वो 157.5 सेंटीमीटर मांगी गई है भाई, किसके केस में, मेल के केस में, और फीमेल के केस में भाई ये 152.5 सेंटीमीटर रहने वाली है, या 152 सेंटीमीटर आप मान सकते हो, ये आपकी फीमेल के लिए रहने वाली है, ठीक है। और यहाँ पे भाई जो फिजिकल टेस्ट होगा या फिर जो पीईटी आप बोल सकते हो, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, इसमें 1600 मीटर वॉकिंग है, ध्यान रखना रनिंग नहीं है, वॉकिंग है, जो कि आपको 15 मिनट पे पास करनी है। और फीमेल में एक किलोमीटर यानी हज़ार मीटर की वॉकिंग है, जो कि 20 मिनट में आपको कवर करनी है। तो आसान सा फिजिकल है, आराम से आप सभी कर सकते हो, ठीक है। मेल में जो है चेस्ट भी मांगी गई है भाई, यहाँ पे चेस्ट जो रहेगी वो 81 सेंटीमीटर की रहेगी, प्लस 5 सेंटीमीटर का आपका जो है एक्सपेंशन रहेगा। ये केवल और केवल जो आपका जो चेस्ट है ये केवल और केवल मेल के कैंडिडेट मेल कैंडिडेट में ही जो है वैलिड रहेगा भाई। अगर आप इसको क्वालिफाई कर लेते हो तो आप जो है हवलदार की फाइनल मेरिट लिस्ट में आने के एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है। एक कट ऑफ तो आपके फिजिकल के लिए लग गई, फिर उसके बाद जो है फाइनल कट ऑफ यहाँ पे लगी है भाई एमटीएस और हवलदार की, जो कि 133 से ज़्यादा जो है जाएगी, क्योंकि पिछली बार 133 मार्क्स रही थी भाई, ओवरऑल बता रहा हूँ मैं ओबीसी और जनरल की। लेकिन आप मान के चलो भाई 140 से ज़्यादा आपको स्कोर करना ही करना है, यानी तीन नंबर से ज़्यादा, तीन क्वेश्चन से ज़्यादा अगर आपके गलत हुए तो भाई आप जो है मतलब बिल्कुल ही जो है बॉर्डर लाइन पर आ जाओगे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें भाई ऑफिशियल सिलेबस की, तो सिलेबस में मैंने आपको बताया कि जनरल मैथ रहेगा भाई, जनरल इंग्लिश रहेगी, जनरल आपकी नॉलेज रहेगी भाई, और रीजनिंग रहेगी। लेकिन आपको सबसे ज़्यादा जो फोकस करना है वो किस पे करना है, वो जीके पर करना है, प्लस आपको भाई इंग्लिश सेक्शन पर जो है फोकस ज़्यादा करना है, क्योंकि मैथ और रीजनिंग में क्वालिफाइंग इन नेचर है, मैथ और रीजनिंग पर भी फोकस करना है, लेकिन बहुत ही कम, आप कम से कम पास हो जाओ, क्योंकि उसके मार्क्स जो है फाइनल मेरिट में काउंट नहीं होंगे, ठीक है भाई। न्यूमेरिकल यानी न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिकल एबिलिटी में भाई आपका बेसिक बेसिक से टॉपिक रहेंगे, जैसे भाई आपका एलसीएम हो गया, एचसीएफ हो गया, डेसिमल हो गया, फ्रैक्शन हो गया, उसके बाद रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स हो गया, फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशंस हो गया भाई, जैसे बोर्ड मास वगैरह, परसेंटेज के क्वेश्चन आएंगे, रेशियो एंड प्रोपोर्शन आएगा, वर्क एंड टाइम आएगा, direct and inverse proportions, averages, उसके बाद simple interest, profit and loss, discount, area and perimeter of basic geometrical figures, उसके बाद distance and time, line and angle, उसके बाद है भाई interpretation of simple graphs and data, square and square root. मतलब जो सिलेबस है भाई आपका जनरल मैथ का रहेगा, जो कि हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें भाई यहाँ पे रीजनिंग की, तो रीजनिंग भी मैंने आपको बताया कि केवल और केवल पास आपको करना है। तो यहाँ पे भी बेसिक बेसिक रीजनिंग से क्वेश्चन रहेंगे, जिसके अंदर भाई अल्फा न्यूमेरिक सीरीज रहेगी, कोडिंग डिकोडिंग रहेगी, एनालॉजी रहेगी, फॉलोइंग डायरेक्शंस रहेगा भाई, सिमिलरिटीज एंड डिसिमिलरिटीज के क्वेश्चन रहेंगे, जम्बलिंग के रहेंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड एनालिसिस के क्वेश्चन रहेंगे, नॉन वर्बल रीजनिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे भाई, जैसे डायग्राम पर, एज कैलकुलेशन के क्वेश्चन होंगे, कैलेंडर एंड क्लॉक्स के क्वेश्चन होंगे। जो टॉपिक आपको दे रखे हैं मैथ और रीजनिंग में, वो वो अगर आप कर लेते हो तो आप जो है मैथ और रीजनिंग में आराम से पास हो सकते हो, ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चन नहीं होते हैं भाई। उसके बाद आता है भाई हमारा मेन पोर्शन, ठीक है। इसमें आपको कतई भी जो है बिल्कुल भी जो है आपको बिल्कुल प्रॉपरली यहाँ पे भाई इनको करना होगा, थोड़ी सी भी जो है आपको मिस्टेक नहीं करनी है। जनरल अवेयरनेस के अंदर अगर मैं बात करूँ भाई, तो यहाँ पे ये जो है टेस्ट है, इसके अंदर भाई सोशल स्टडीज़ हो जाएगा, जिसके अंदर history, geography, art and culture, civics, economics रहेगा भाई, ठीक है, जनरल साइंस रहेगी, एनवायरमेंटल स्टडीज़ रहेंगी, और इन सभी का लेवल जो है टेंथ तक रहेगा। अब एक एक टॉपिक नहीं बताया भाई कि हिस्ट्री के अंदर आपको रिवर पढ़ना है, माउंटेन पढ़ सॉरी ज्योग्राफी के अंदर आपको रिवर पढ़ना है भाई, माउंटेन्स पढ़ना है, हिस्ट्री के अंदर भाई आपको मेडिवल हिस्ट्री पढ़नी है, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़नी है, कंप्लीट ही हिस्ट्री पढ़नी है, यानी टेंथ तक की जो हिस्ट्री रहेगी भाई वहीं से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। तो भाई यहाँ पे जो है कोई स्पेसिफिक सिलेबस नहीं है, और सबसे बड़ी जो समस्या आती है बच्चों को वो जनरल अवेयरनेस के अंदर ही आती है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सिलेबस है, क्या पता कहाँ से क्या क्वेश्चन उठा के दे दे। साथ ही साथ भाई यहाँ पे करंट अफेयर भी आप ऐड कर लेना दोस्तों, ठीक है भाई। उसके बाद अगर हम बात करें भाई यहाँ पे इंग्लिश की, तो इंग्लिश में आप सभी को पता है भाई सारी की सारी जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग होती है इंग्लिश लैंग्वेज की, वोकेबलरी की, वो आपकी टेस्ट की जाती है। इसमें अंदर ग्रामर रहेगा भाई, सेंटेंस स्ट्रक्चर रहेगा, सिनोनियम्स एंटोनियम्स रहेंगे, उसके बाद आपके एरर्स रहेंगे, करेक्ट यूसेज रहेगा, और आपकी जो कंप्रीहेंशन का टेस्ट है, सिंपल पैराग्राफ वगैरह जो है आपसे आपको दिए जाएंगे। यानी आपके जो 25 क्वेश्चन हैं वो आपके यहाँ पे भी कंप्रीहेंशन के, इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्रीहेंशन के, और 25 क्वेश्चन आपके जनरल अवेयरनेस के रहने वाले हैं। तो भाई यहाँ पे ब्रीफ सिलेबस नहीं है, लेकिन आपको एक जनरल सा आइडिया दिया गया कि आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग इंग्लिश की जो है चेक की जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका जो है यहाँ पे सिलेबस रहने वाला है। अब यहाँ पे मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ दोस्तों। भाई देखो इतना आसान तो है नहीं, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है वो 150 मार्क्स का है और आपको कम से कम 140 प्लस जो है स्कोर करने हैं, यानी आपको जो है 50 क्वेश्चन में से मतलब भाई सैंतालीस से ज़्यादा ही जो है आपको स्कोर करने हैं। यहाँ पे डिफ़िकल्टी क्या आती है, एक तो जनरल अवेयरनेस का पोर्शन आ गया, ऊपर से इंग्लिश का पोर्शन आ गया, क्योंकि अगर दोस्तों यहाँ पे भाई मैथ रीजनिंग होती तो मैक्सिमम चांसेस है कि आपके पूरे के पूरे क्वेश्चन भी ठीक हो जाते है ना। लेकिन भाई जनरल अवेयरनेस का जो पोर्शन है बेहद आप कह सकते हो कि भाई बड़ा जो है ये पोर्शन है, पता नहीं कहाँ से क्या उठा लेते हैं। तो भाई इसके लिए जो है रोज़ाना सेवन पी एम को मैं आपका लाइव सेशन लेता हूँ भाई, आप सभी ज़रूर ज्वाइन किया करो। उसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो डिस्कस करते ही करते हैं, लेकिन वहाँ पे भाई हम डिटेल के साथ जो है हर क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, ताकि बाई चांस वैसा क्वेश्चन ना आए, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए तो भी आपको कोई जो है तकलीफ न हो। तो आप सात बजे जो है ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रखा है दोस्तों, वहाँ से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हो भाई, ठीक है। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। साथ ही साथ टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन कर सकते हो। और भाई मन लगा के अगर आप तैयारी करोगे तो ही आप सिलेक्शन ले पाओगे, क्योंकि आपने कट ऑफ देख लिया कि कट ऑफ जो है आपकी 140 के नियर अबाउट आप मान के चलो कि आप सेफ जोन में आओगे। क्योंकि अगर आप तैयारी कर रहे हो तो भाई आप फाइनल सिलेक्शन के लिए ही तैयारी कर रहे हो, है ना। और भाई एमटीएस हवलदार और SSC MTS और हवलदार दोनों की ही आप प्रेफरेंस भरिएगा, ठीक है। तो कोई डाउट कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो भाई, है ना। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर लेना भाई। जय हिंद।